जोहार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे youtube channel KR Exam में। दोस्तों JSSC ने अभी अभी तीन इंपॉर्टेंट नोटिस जारी किया है, जिसके बारे में इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो आप लोग पूरा वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और इससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड पर बेल आइकॉन की घंटी है उसको भी दबा लीजिए, ताकि दोस्तों आपके आपके एग्जाम के बारे में कोई भी अपडेट हो तो सबसे पहले आपको इन्फॉर्म किया जा सके। तो चलिए दोस्तों देखते हैं पूरी अपडेट को। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये रहा पहला नोटिस जो कि JSSC की तरफ से अभी अभी कुछ देर पहले जारी किया गया है। और JSSC ने अभी टोटल तीन नोटिस जारी किया है। मैं आपको तीनों नोटिस को एक एक करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहला जो नोटिस है ये आपका झारखंड डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए, ठीक है। इसमें देखिए आपका विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार तेईस एवं विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार तेईस, आवश्यक सूचना नंबर ग्यारह। उसके बाद अगला नोटिस है बारह तेरह, ठीक है। चलिए देखते हैं कि पहला नोटिस को देखिए, इसमें आपका बताया गया है कि झारखंड डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार तेईस एवं पाँच दो हज़ार तेईस के अंतर्गत आवश्यक सूचना संख्या आठ, ठीक है, जो सूचना संख्या आठ जारी किया गया था उसमें यहाँ पर बताया जा रहा है कि चौदह आठ दो हज़ार तेईस के द्वारा जो है फोटो एवं हस्ताक्षर जो है अपलोड नहीं करने के फलस्वरूप कुल तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस अभियंत्रियों की अभि अभियंत्रिता जो है वो रद्द कर दी जाती है। इतने सारे स्टूडेंट का जो आवेदन पत्र है वो रद्द कर दिया गया है। ये है पहला नोटिस जो कि आप लोग अपना मिला के देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा दूसरा नोटिस जो कि JSSC की तरफ से अभी अभी जारी किया गया है। चलिए देखते हैं इसको। देखिए ये आपका जो है ये भी आपका झारखंड डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए है। चलिए इसको देख लेते हैं। उसके बाद आगे जो है एग्जाम डेट बता दिया गया है, कौन सा एग्जाम का आगे आपको अगला नोटिस में आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए देखते हैं आगे। देखिए यहाँ पर बताया गया है कि झारखंड डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार तेईस विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार तेईस एवं पाँच दो हज़ार तेईस के अंतर्गत आवश्यक सूचना की संख्या नौ, जो आपका सूचना नंबर नौ जारी किया गया था, जो कि चौदह आठ दो हज़ार तेईस के द्वारा कतिपय आवेदनों में अभियंत्रियों द्वारा अपलोड किए गए फोटो एवं हस्ताक्षर जो है विकृति पाए जाने के फलस्वरूप संबंधित पाँच सौ पंद्रह अभियंत्रियों के हेतु फोटो एवं हस्ताक्षर जो है वो पुनः अपलोड करने के लिए दिनांक चौदह आठ दो हज़ार तेईस से दिनांक सोलह आठ दो हज़ार तेईस तक जो है मध्यरात्रि तक लिंक उपलब्ध कराया गया था, ठीक है। उसके बाद बोला जा रहा है कि उपयुक्त के क्रम में निर्धारित समय सीमा के अंतर्गत पाँच सौ पंद्रह अभियंत्रियों में से तीन सौ पंद्रह का जो है फिर से फोटो और हस्ताक्षर जो है पुनः अपलोड नहीं हो पाया है और उनका भी जो है रजिस्ट्रेशन संख्या यहाँ पर दे दिया गया है, जिनको भी रद्द कर दिया गया, ठीक है। चलिए दोस्तों ये रहा आपका दूसरा नोटिस। अब देखते हैं तीसरा नोटिस जो कि आपका एग्जाम डेट के बारे में बताया गया है। देखते हैं आगे। तो दोस्तों ये रहा लास्ट नोटिस जो कि JSSC की तरफ से अभी अभी कुछ देर पहले जारी किया गया है। चलिए देखते हैं इसको डिटेल में। इसमें देखिए एग्जाम का डेट बता दिया गया है और जो JSSC ने कैलेंडर में जारी किया था सेम एग्जाम डेट बताया गया है। इसीलिए दोस्तों आने वाले जितने भी एग्जाम है, जैसे कि उत्पाद सिपाही हो गया, JSSC सीजीएल हो गया, जो भी एग्जाम का वहाँ पर संभावित तिथि दे दिया गया है उसी एग्जाम उसी कैलेंडर के अनुसार जो है JSSC चल रही है। इसीलिए दोस्तों उसमें आपका कोई आगे पीछे नहीं हो रही है, जो डेट बता दिया गया है उसी डेट में सभी एग्जाम दिया जा रहा है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, देखिए यहाँ पर आपका क्या बताया गया है, झारखंड डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 आवश्यक सूचना नंबर 13 है ये आपका, ये चौबीस आठ दो हज़ार तेईस अभी अभी जारी किया गया है। झारखंड डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का आयोजन जो है वो देखिए दो नौ दो हज़ार तेईस, जो कि कैलेंडर में भी आपका यही बताया गया था, दो नौ दो हज़ार तेईस से एग्जाम जो है होने की संभावित वहाँ पर बताया गया था और जो आपका संभावित तिथि दिया गया था वही तिथि में आपका एग्जाम होने जा रही है। इसीलिए दोस्तों यदि आप लोग उत्पाद सिपाही का तैयारी कर रहे हैं या फिर यदि सीजीएल का तैयारी कर रहे हैं तो जो डेट आपको एग्जाम कैलेंडर में दिया गया है वही डेट में एग्जाम होगी आपका, ठीक है। देखिए आगे यहाँ पर बताया गया है कि दो नौ दो हज़ार तेईस से रांची, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, धनबाद तथा हजारीबाग जिले में अवस्थित परीक्षा केंद्रों पर किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए आगे यहाँ पर बताया गया कि परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु जो प्रवेश पत्र जो है डाउनलोड करने का लिंक आयोग के अधिकृत वेबसाइट पर अलग से यथाशीघ्र प्रकाशित किया जाएगा। जल्द ही जो है इसका एडमिट कार्ड आप लोग डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। तो आप लोग इतना तो कंफर्म हो गए हैं कि आप लोग का एग्जाम डेट दे दिया गया है और आने वाले जो एग्जाम है जो आपका कैलेंडर में बता दिया गया है उसी के अनुसार JSSC चल रही है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको सभी जानकारी मिल गई होगी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़े रहिए ताकि दोस्तों आने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट है सभी की हर पल की जानकारियाँ आपको मिल सके।